हम्म, गलियों बाजारों से, हर दिल की राहों से आगे बढ़ रहा है ये जहां। कोरे कोरे कागज पे रंगों की सियाही से देश मेरा ये गढ़ रहा। Swachch Bharat Swachch Bharat हो हमारा, Swachch Bharat Swachch Bharat हो हमारा, Swachch Bharat Swachch Bharat हो हमारा।
सबसे पहले Payal और Hrishikesh, आप दोनों का बहुत बहुत स्वागत है इस कन्वर्सेशन में। एक बहुत ही अच्छा Initiative आप लेकर आ रहे हैं जो जागरूकता फैलाने की बात कर रहे हैं और म्यूज़िक के ज़रिए स्वच्छता एक इनिशिएटिव है, उनको जोड़ने की कोशिश कर रहे हैं आप।
Thank you so much.
ठीक है, हम जानना चाहेंगे इसकी शुरुआत कैसे हुई। सबसे पहले Hrishikesh सर।
एक्चुअली मैं पिछले आ, कुछ समय से कंटिन्यू Social इश्यूज़ पे वर्क कर रहा हूँ, Social वीडियोस कर रहा हूँ, Social गाने बना रहा हूँ।
जी।
तो स्वच्छ भारत एक ऐसा मुद्दा है जो कि हमारे प्रधानमंत्री जी ने स्टार्ट किया इसको, मोदी जी ने, और ये इसकी आवश्यकता भी है क्योंकि आ, हम जो दर्पण दिखाते हैं उसमें हमारा ही प्रतिबिंब दिखता है। तो कहने का मतलब ये है कि जो हमारा देश जैसा होगा दुनिया वही देखेगी। तो स्वच्छ भारत एक बहुत बड़ा मुद्दा है क्योंकि आपने देखा किस तरीके से गंदगी रही है पिछले कुछ समय से। तो पहले से कुछ बदलाव आए हैं, पहले से कुछ सुधार आए हैं और इसमें पूर्णतः पूर्णतः सुधार की आवश्यकता है, जिसके लिए हमने कोशिश की है कि एक ऐसे गाने को हम लेके आए जो दिल को भी छुए और लोग उसके साथ जुड़े, जुड़ के उसकी बातों को समझे और उसको फॉलो करें। तो हमने इसको लेके बहुत सारा वर्क किया। हमने पिछले दो महीने से बहुत सारे कंपोज किए और बहुत सारे लिरिक्स लेके आए और एंड में जाके इस गाने को हमने एक रूप तैयार किया और इसको हमने कुछ अधिकारियों को सुनाया, खासकर जो इसको लीड कर रहे हैं पी नरहरी जी, उनको हमने जब ये Song सुनाया तो उनने Song सुनते ही डायरेक्टली बोला कि इसमें Payal जी को यूज़ करें।
ओके।
तो मैंने डायरेक्टली इनसे बात की, तो हमने जस्ट एक रफ तैयार किया था, लेकिन वो रफ ही ऐसा था कि वो फाइनल हो गया।
Final हो गया। हाँ।
ओके।
<laughs> तो हमें मतलब उसको स्क्रैच के रूप में भेजने की भी ज़रूरत नहीं पड़ी और वही फाइनल हुआ। और उस पर अभी थोड़ा बहुत काम बाकी है, तो होप सो जल्दी ये आ जाएगा।
प्रिपरेशन कोई तैयारी नहीं की थी इस गाने के लिए एक्चुअली?
um, की थी एक्चुअली। Hrishikesh जी ने बहुत अच्छे अच्छे काफ़ी सारे कॉम्पोजिशंस बनाए।
हम्म।
uh, फिर हम लोग आपस में डिस्कशन करते हैं, क्योंकि मैं इनको बहुत पहले से जानती हूँ। uh, इनके मैंने ऑलरेडी तीन चार Social कॉज पे मैं गा चुकी हूँ ऑलरेडी। तो uh, उन्होंने जब बोला कि हमारे श्री पी नरहरि जी चाहते हैं कि आप इसमें, मैंने बोला बिल्कुल, क्योंकि एक इतने बड़े अभियान के साथ आपको जुड़ने का मौका मिल रहा है, तो if I am getting a chance मैं उसको हाथ से नहीं जाने दूंगी, क्योंकि एक बहुत बड़ा कॉज है जिसमें जो कि मेरे दिल में था कि हम अपने देश को स्वच्छ बनाएं। हम लोग जो नॉर्मली देखते हैं रास्ते पे ऐसे कचरे फे कचरा फेंक देते हैं लोग, कुछ खा के फेंक दिया या कुछ, तो ये एक छोटी छोटी चीज़ें हैं जो अगर हर एक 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 इंसान अगर सोचे इस चीज़ को तो वो ठीक कर सकते हैं इस चीज़ को कि रोड में फेंकने से अच्छा आप डस्टबिन में फेंको, ताकि देश अपना स्वच्छ हो सके।
हम्म। हम्म।
ये हम लोग और हम लोग ने ये ट्राई किया क्योंकि कॉम्पोजिशन इतनी ब्यूटीफुल है, इतनी ब्यूटीफुल कॉम्पोजिशन है कि ये I am sure hundred percent कि सबके दिल को बहुत छुएगा।
हम्म।
एंड हम लोग जो मैसेज इस गाने के थ्रू देना चाहते हैं, तो मैं ये चाहूँगी कि सब लोग इस गाने को अच्छे से सुने और इसको अपने रूम में बिठाए।
हम्म।
इस गाने के माध्यम से जो हमारा कॉज है, जो हम एक मैसेज पहुँचाना चाहते हैं, बस वो पहुँचे।
हम्म।
और ये भी चाहते हैं कि ये Song जो है वो स्वच्छ भारत का एक नेशनल एंथम बन सके।
हम्म। हम्म। Payal, बच्चन साहब का एक रिक्रिएशनल Song आपने गाया है काबिल में, बच्चन साहब को बहुत पसंद भी आया।
जी हाँ, जी जी हाँ,
अब क्योंकि आप स्वच्छता अभियान से रिलेटेड आप ये गाना गा रही है, आपको उम्मीद है कि हमारे पी एम साहब को ये गाना पसंद आएगा?
हाँ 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 हाँ। <laughs> जी ज़रूर पसंद आएगा एक्चुअली, I am sure, क्योंकि इतना ब्यूटीफुल गाना है और uh, हमने कोशिश किया है कि हम अपना हंड्रेड परसेंट दे सके इस गाने को, तो हमने अपने तरफ से बहुत कोशिश की है। तो एक अगर होपफुली उनको पसंद आनी चाहिए, uh, मैं ये भी नहीं बोल रही हंड्रेड परसेंट बिल्कुल आएगी आएगी कि because उनको बहुत कम चीज़ें पसंद आती है actually, basically because he is the prime minister, so <laughs> थोड़ा प्रेशर है एक्चुअली हमारे ऊपर भी कि उनको पसंद आ जाए।
हम्म। हम्म। Yeah. हम्म।
और uh, हम लोग काफ़ी खुश है कि हम लोग एक छोटा सा हिस्सा बन सके हैं इतने बड़े कॉज का।
हम्म।
uh, हम लोग ही नहीं, एक्चुअली हर कोई हिस्सा है इस इतने बड़े कॉज का, तो हर कोई ये सोचे कि हम भी एक हिस्सा है, तो ये जो कॉज है वो जल्दी पूरा हो जाएगा, हमारा देश भी बहुत सुंदर हो जाएगा अगर स्वच्छ भारत अभियान ही अपना सक्सेसफुल हो गया तो।
हम्म। हम्म।
ओके। Hrishikesh, ये जो है, ये जो Song है, जाहिर सी बात है पर्सनल कनेक्शन लोगों के बीच में आएगा। जब ये लोग पर्सनली कनेक्ट होंगे गाने के साथ, तभी स्वच्छता को स्वच्छता को लेकर और जागरूक होंगे कि music is the only way to connect everyone easily.
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
तो आपने लिरिक्स को लेकर आपने कितनी सावधानी रखी है, क्या क्या चीज़ें एलिमेंट आपने डाले हैं और संगीत को लेकर आपने कितनी तैयारी की थी?
देखिए, मैंने इस इस Song को बनाने के लिए ऑलरेडी हमने करीबन दस गाने पहले बनाए थे। दस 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 गानों पे हमने वर्क किया, लेकिन एंड में जाके इस गाने को हमने एक रूप दिया है, क्योंकि ये एक ऐसा कॉम्पोजिशन था जो डायरेक्टली दिल को छूता है, डायरेक्टली हम लोगों तक पहुंचते हैं, पहुंच सकते हैं इस गाने को लेके।
जी। हम्म, हम्म,
तो हमने इस पे वर्क किया पहले तो म्यूज़िक पे, बाद में जो शब्दों की बात है, लिरिक्स की बात है, तो लिरिक्स एक बहुत महत्वपूर्ण चीज़ है कि आप बोलना क्या चाहते हो और दर्शक क्या समझना चाहता है।
हम्म,
और मैंने क्योंकि बहुत सारे ऑलरेडी Social इश्यूज़ पे वर्क किए हैं, बहुत सारे गाने भी किए, बहुत सारे वीडियोस भी किए हैं, तो मेरी जिम्मेदारी आप कह सकते हैं कि चार गुना बढ़ा दी थी इस Campaign ने, क्योंकि क्योंकि ये एक बहुत बड़ा नेशनल Campaign है और मोदी जी का ये सबसे बड़ा मेरे ख्याल से Campaign है अब तक का, क्योंकि देश जितना स्वच्छ होगा उतना ही ज़्यादा हम दुनिया को दिखा पाएंगे।
हम्म, हम्म,
तो शब्दों का चयन बहुत इम्पोर्टेंट था, तो मैंने उस पर वर्क किया और शब्दों को वैसा चुना जो डायरेक्टली लोगों तक पहुँचे और बहुत ही सरल तरीके से पहुँचे।
हम्म।
और शब्द जब हमने किए तो हमने मैम से भी डिस्कशन किया कि ये सही लगेंगे नहीं लगेंगे, नरहरी जी से डिस्कशन किया और एंड में जाके इसको हमने एक फाइनल रूप दिया।
ओके, तीन साल हो चुके हैं इस इनिशिएटिव को जब पी एम साहब ने लाया था ऑफिशियली सबके सामने, लेकिन आज भी हम देखते हैं कि जागरूकता काफ़ी कम है।
जी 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 कम है।
क्या वजह है, आपको क्या लगती है?
अ, यही लगता है कि अ, हो सकता है कुछ लोग हैं जो हमारे देश को घर नहीं समझते हैं, इसकी वजह से कि उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, अरे यार मेरा घर थोड़ी है, छोड़ दो, फेंक दो ना इधर ही, घर पे क्यों ले जाए आपने।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो घर आप स्वच्छ रख सकते हो तो आप देश को भी अपना घर समझो तो ही आप स्वच्छ रख पाओगे उसको। मैं ये बोलना चाहिए। और ऐसा बहुत बार इंसिडेंट होता है, कई बार मैंने ये भी देखा है कि बहुत पहले, ये मैं डिस्कस करना चाहूँगी, एक बार करीबन एक साल पहले की बात है, तो आ, कोई कार से जा रहे थे, हम लोग पीछे जा रहे थे, हम लोग दूसरी कार में थे, तो किसी ने ऐसे शीशे से कोई फेंक दिया, बड़ा सा कोल्ड ड्रिंक का कुछ एक वो बॉटल फेंक दिया, रास्ते में ही फेंका।
Garbage, okay, okay,
तो लोग हैं, अच्छे लोग भी हैं, पीछे से एक गाड़ी भी आई एक्चुअली, उसके बाद लिटरली गाड़ी आई और उन्होंने उठाया लिटरली, एंड जब सिग्नल पे रुकी उन्होंने उनको वापस किया कि भाई इसको ज़रा आप डस्टबिन में फेंकिए।
okay, okay,
हम लोग कुछ बोलने वाले थे, उससे पहले उन्होंने बोला, क्योंकि वो पीछे थे, उन्होंने पीछे से उठा के, क्योंकि हम लोग उनके साथ साथ बढ़ गए थे। तो आ, अच्छा लगा काफ़ी देख के।
ओके।
एंड इसलिए और यही चीज़ ही बोलना चाहूँगी, छोटी छोटी चीज़ें हैं जिसमें हमें सावधानी बरतनी है कि कचरा यहाँ वहाँ ना डालें, डस्टबिन्स ऑलरेडी इतने बने हुए हैं उसमें डालें, आसपास जो हमारा वातावरण है अपना अपने हेल्थ के लिए भी वो अच्छा है, बीमारियाँ कम फैलेंगी, इसलिए इतना बड़ा एक अभियान शुरू किया है श्री मोदी जी ने, तो हम सब उनके साथ हैं।
हम्म।
बस हम इतना ही कहना चाहते हैं कि और उनको बहुत बहुत शुभकामनाएं कि उन्होंने एक इतना बड़ा कदम उठाया है। तो हम सब अपने तरफ से भी एक कोशिश कर रहे हैं कि ये गाना सबको बहुत पसंद आए।
आप bollywood का bollywood की जो गाने हैं, हमने आप आपका हाल ही में जो हैप्पी पेपी Song देखा और इस तरह से जो ट्रांजिशन में कितना कठिनाई होती है अगर आप
हाँ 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 हाँ। अ, जी <laughs> कठिनाई नहीं होती है एक्चुअली। मैंने इससे पहले भी बाजीराव का Song गाया था, वो भी बहुत क्लासिक एंड बहुत अ, मतलब मेलोडियस Song था वो भी बहुत, जो कि सबने बहुत पसंद किया। उसके बाद भी काफ़ी सारे जॉनर्स में अभी इस साल मैंने ऑलरेडी गाया हुआ है। एंड हाँ, पेपी नंबर अभी तक नहीं गाया था, क्योंकि जब तक एक गाना होता है ना वो आपको मिलना जब आपके नसीब में होता है, राइट।
हम्म।
तो ये गाना आया मेरे पास एंड uh, मतलब Uh, तो फिर लगा कि चलो पेपी नंबर गा लिया। एकदम सडनली मेरे पास आया स्वच्छ भारत अभियान का, मैंने कहा बिल्कुल करना है मुझे, क्योंकि एक Social कॉज से जुड़ना बहुत बड़ी बात है एक्चुअली, हर कोई कर रहा है अपने अपने स्तर पे, तो हमने भी अपने तरफ से ट्राई किया है कुछ करने का, तो मैं बहुत खुश हूँ इस वजह से।
हम्म।
एंड मैं चाहूँगी कि मैं आने वाले समय में भी कुछ नई नई चीज़ों पे हम लोग एक्सपेरिमेंट भी करें, ताकि हम कुछ नया कर सकें।
But this time you have created a humongous buzz on social media.
हाँ हाँ हाँ,
जो जिस गाने की बात कर रहा हूँ, हम चाहेंगे कि आप अपने फैंस को ये गाना भी सुना दें, ये ये जो आपने काबिल का जो गाना गाया है, काबिल।
स्वच्छ काबिल का गाना चुका है जी बिल्कुल। <clears throat> हम्म हम्म, किसी को मेरा शौक है, किसी को मेरा है नशा, जवानी कहते हैं मुझे, है मेरे आशिक हर जगह, किसी को मेरी हसरतें, किसी की मैं हूँ दिलरुबा, मुझे पाने के वास्ते मांगे दुआ, सारा ज़माना हसीनों का दीवाना, ज़माना कहे फिर क्यों बुरा है दिल लगाना, सारा ज़माना।
चलिए, जिस तरह से सारे ज़माने ने इस गाने को पसंद किया है, हम ये भी चाहेंगे, हम उम्मीद भी करेंगे पूरा देश, पूरा देश नहीं पूरा दुनिया, जो स्वच्छता भारत अभियान का जो आपने इनिशिएटिव लिया, जो गाना दिया है, वो सबको पसंद आए।
हाँ, हाँ, जी जी बिल्कुल बिल्कुल, हम भी ये
एक आप, आप जी प्लीज़ कुछ कहना चाहेंगे आप आखिर में, जो भी दर्शक है, व्यूअर्स है, जो इससे जुड़ना चाहते हैं?
बिल्कुल, मैं ये कहना चाहता हूँ कि आ, हर इंसान अपने देश को उस तरीके से ही समझे जिस तरीके से हम अपने घर को समझते हैं, और अगर ऐसा हम सोचना शुरू कर देंगे तो मुझे लगता है कि देश पूरी तरीके से स्वच्छ हो जाएगा।
स्वच्छ हो जाएगा, बिल्कुल।
तो मेरी दर्शकों से यही एक मैसेज है कि आप स्वच्छ भारत को बनाने में सहयोग दें और स्वच्छ भारत का सपना साकार करें।
कर करें।
जी आप कुछ बोलना चाहेंगे?
आ, जी मैं मैं भी सेम एज Hrishikesh जी जो उन्होंने बोला वही बोलना चाहती हूँ कि ये हमारा कर्तव्य है कि हम अपने देश को स्वच्छ बनाएं ताकि पूरे वर्ल्ड में आखिर हमारे देश का भी नाम और ज़्यादा रोशन हो।
Thank you so much Payal हमसे बात करने के लिए,
Thank you so much. Thank
Thank you, thank you.
Hrishikesh, और उम्मीद करते हैं जो आप इनिशिएटिव जिस तरह से लेकर आए हैं वो काफ़ी फले फूले। Thank you so much.
thank.
Payal ji कोई
बिल्कुल, thank you so much.